नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों बात करने वाले हैं RAYMOND कंपनी के बारे में। जैसे कि आप जानते ही हैं कि काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स माना जाता है। अगर बात करें लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से, अभी भी अगर आप इस स्टॉक्स को खरीदते हैं और लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर छोड़कर भूल जाते हैं तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न जो है आप स्टॉक से कमा सकते हैं। दोस्तों फंडामेंटली भी चेक करेंगे और बात करेंगे कि किस तरीके से अभी फिलहाल में स्टॉक्स के अंदर आपको चाल देखने को मिल रही है। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि लगभग अगर आज की ओपनिंग की बात करें तो लगभग दो सौ अड़सठ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स ओपन होता है और उसके बाद में लगभग दो सौ तिरानवे रुपये का हाई जो है कंपनी के स्टॉक्स के द्वारा बनाया जाता है। फिलहाल में जो है काफ़ी तेज़ जो है ये स्टॉक्स दिन के मूवमेंट में दिखाई दे रहा है। बात करने की कोशिश करते हैं पिछले पाँच दिनों के बारे में किस तरीके की चाल स्टॉक्स के अंदर बनती हुई नजर आ रही है। तो ये लेवल जो है नोट डाउन करने की कोशिश कीजिएगा। लगभग ये स्टॉक जो है नीचे दो सौ पचास रुपये के आसपास जो है अटका हुआ था और अब वहाँ से जो है एक रिकवरी जो है स्टॉक्स के अंदर बनती हुई नजर आ रही है। लगभग बात कर लेते हैं कि कुछ दिनों तक लगभग दो सौ चौंसठ पैंसठ रुपये के आसपास तक वर्क करने के बाद में काफ़ी तेज़ जो है फिलहाल में स्टॉक्स दिखाई दे रहा है। तो क्या तेज़ी जो है ये आगे भी बादस्तूर जारी रहने वाली है? दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि गिरावट कहाँ से शुरू, शुरू हुई थी, लगभग दो सौ छियासी सतासी के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था और उसके बाद में जो है स्टॉक्स के अंदर गिरावट देखने को मिली और नीचे लगभग दो सौ पचास रुपये का लेवल स्टॉक्स ने टच किया और अब फिलहाल में जो अपने प्रीवियस हाई हैं उनको ब्रेक करने के बाद में अब आगे बढ़ने की तैयारी फिलहाल में स्टॉक्स में बनती हुई नजर आ रही है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स और काफ़ी बेहतरीन कंपनी है। जैसे कि आप जानते हैं कि कोरोना पेंडेमिक के दौरान जो है कंपनी की सेल बहुत ज़्यादा गिर गई थी, बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई थी। अब फिलहाल में लॉकडाउन हट चुका है, धीरे धीरे करके परफॉर्मेंस भी बढ़ने वाली है। अब आप जानते ही हैं कि जैसे जैसे शादी ब्याह का सीज़न स्टार्ट होने वाला है तो इस कंपनी को आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस कंपनी के स्टॉक्स में फ़िलहाल में कितना उछाल आपको देखने को मिल सकता है। सिक्स मंथ के चार्ट कैलकुलेशन करने की कोशिश करते हैं किस तरीके का मोमेंटम स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला है। तो फिलहाल आपको एक साइड रेंज में फ़िलहाल में ये स्टॉक्स बनता हुआ नज़र आ रहा है। ये रेंज कौन सी है, कितने की रेंज है, बात कर लेते हैं। लगभग ये स्टॉक्स जो है नीचे मैं आपसे पहले ही बता रहा था कि दो सौ तीस रुपये से लेकर ऊपर की रेंज लगभग निकल के आ रही है, लगभग तीन सौ चालीस रुपये के आसपास। ये स्टॉक्स जो है फिलहाल उसी रेंज में गेम प्ले कर रहा है। अभी फिलहाल में स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली थी। अब फिलहाल में अगर स्टॉक्स के ऊपर के लेवल की बात करें तो तीन सौ रुपये के लेवल जो है आसानी से स्टॉक्स टच कर लेगा। तो दोस्तों देख लेते हैं लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस इस स्टॉक्स का कैसा रहा है। लगभग पाँच साल की डिस्कशन करने की कोशिश करते हैं। तो कंपनी ऐसी नहीं है, कंपनी लगभग बात करें दो हज़ार पंद्रह में तो चार सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था। उस समय कंपनी के अंदर कोई भी ऐसी दिक्कतें नहीं आई, आया करती थी और लगातार जो है कंपनी के फंडामेंटली कंपनी के बिजनेस बढ़ने के कारण जो है स्टॉक्स में इंप्रूवमेंट देखने को मिला और ये स्टॉक्स जो है लगभग ग्यारह सौ रुपये तक पहुंचने के बाद में काफ़ी दिनों तक कंपनी के स्टॉक्स ने एक ही लेवल के आसपास सस्टेन किया और फिर उसके बाद में इसके अंदर गिरावट देखने को मिली। फिर छः सौ सात सौ रुपये की रेंज में जो है स्टॉक्स ने काफ़ी दिनों तक वर्क करने के बाद में अब फिलहाल में एक गिरावट जो है, तकड़ी गिरावट जो है कोरोना पेंडेमिक के दौरान जो हुई थी लगभग दो सौ रुपये के आसपास तक जाने के बाद में फिलहाल ये जो स्टॉक्स है अभी इस स्टॉक्स के अंदर आपको रिकवरी देखने को नहीं मिली है और बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिनके अंदर आपको रिकवरी देखने को मिल चुकी है और दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि कंपनी बेहतरीन है, कंपनी की सेल जो है स्टार्टिंग हो चुकी है, तो आने वाले दिनों में अगर हम एक्सेप्ट कर सकते हैं कि लगभग जो है अगर नियर टर्म्स की बात करना चाहते हैं लगभग एक दो हफ्ता, एक महीना, दो महीना, तो लगभग जो है 330 340 रुपये तक के लेवल जो है स्टॉक्स के अंदर आपको फिर दोबारा से जो है आसानी से देखने को मिल जाएंगे। फिलहाल में अगर लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस के आप खिलाड़ी हैं, अगर आप सोचते हैं कि मुझे जो है काफ़ी अच्छा माल जो है इससे कमाना है, तो बाकी जो है अगर आप छोड़ना चाहते हैं एक साल दो साल के लिए, तो वो दिन दूर नहीं जब आपको ये लेवल्स भी जो है दोबारा आते हुए नजर आएंगे। लगभग जो है बात करें अगर एक साल का या फिर डेढ़ साल का आपका नज़रिया है तो पाँच सौ रुपये का लेवल जो है आप स्टॉक्स में होल्ड कर सकते हैं। बाकी दोस्तों खरीदने की शर्त वही है, आप कोशिश ये करें कि आप कम से कम क्वांटिटी के साथ में शुरुआत करें, कहीं ऐसा ना हो कि आप इसमें जो है यहीं पे इसी लेवल पे काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी जो है इसकी उठा लें और फिर जो है अगर स्टॉक्स में गिरावट होती है तो आप एवरेज भी ना बना पाएँ। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में। दोस्तों बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में, तो आप देख पा रहे हैं कि लगभग 2017, 2018, 2019, 2020, चार साल की अगर कैलकुलेशन करने की कोशिश करें तो आप देख पा रहे हैं कि रेवेन्यू के अंदर आपको ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिल रही है। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंपनी के रेवेन्यू में किस तरह की ग्रोथ हो रही है, तो फिर स्टॉक्स प्राइस में भी आपको ग्रोथ देखने को मिल सकती है। फिलहाल में अगर बात करें टोटल प्रॉफिट की, तो लगभग बात करें तो 2017 और 2018 में फिर इंक्रीमेंट देखने को मिला, फिर उसके बाद में जो है 2019 के अंदर आपको फिर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। 2020 की बात करें तो उसमें भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लगातार प्रॉफिट जो है कंपनी को हो रहा है। सेल अभी प्रभावित हुई थी कोरोना पैंडेमिक के दौरान, जैसे ही लॉकडाउन हटाया उसके बाद दोबारा जो है कंपनी धीरे धीरे करके जो है कंपनी के बिजनेस में जो है इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है।
दोस्तों बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हैं हमारे पास में और क्वार्टर टू क्वार्टर जो है आकलन करने की कोशिश करेंगे किस तरीके से कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हैं, प्रमोटर्स की हिस्सेदारी कितनी है, म्यूचुअल फंड्स कितना माल उठा रहा है, डीआईएस जो है किस तरीके की जो है खरीदारी या बिकवाली कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगर आप जो है Zerodha के अंदर जो है अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं, इसमें जो है आपको डिलीवरी में कोई भी ब्रोकरेज चार्ज नहीं देना पड़ता है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर जो है अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तो अगर जानने की कोशिश करें लगभग म्यूचुअल फंड्स की, तो साढ़े पाँच परसेंट से ज़्यादा की इनकी होल्डिंग्स बनती हुई नज़र आ रही है और ये आंकड़े जून 2020 क्वार्टर के हैं। तो बात करते हैं अगर अप्रैल 2020 में किस तरीके की चेंजेस हम लोगों को देखने को मिले, तो आप अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं कि म्यूचुअल फंड्स लगभग कितना था, साढ़े आठ परसेंट के आसपास इनकी होल्डिंग्स थी। और बात करें जून 2020 की, तो उसमें जो है काफ़ी गिरावट जो है म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग्स में आपको दिखाई दे रही है। इसका सीधा सीधा सा अनुमान यही लगाया जा सकता है कि म्यूचुअल फंड्स जो है लगातार बिकवाली के मूड में फ़िलहाल में दिखाई दे रहे थे।
अब जो है जून 2020 से लेकर जब अगले क्वार्टर के जो है नतीजे आएंगे तो आने वाले दिनों में जो है म्यूचुअल फंड्स की स्थिति कुछ और दिखाई देगी। हो सकता है कि ये जो है एक पॉजिटिव साइन आपको इस स्टॉक्स के अंदर जो है आपको देखने को मिले, तो फिर जो है स्टॉक्स की परफॉर्मेंस के आधार पर जो है आपको इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा, तो फिर स्टॉक्स में उछाल देखने को मिलेगा दोस्तों। तो अंदाज़ा यही लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों में आपको जो है काफ़ी मल्टीबैगर रिटर्न जो है स्टॉक से कमाने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.